बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज लेकर आई हूँ चिकन के बहुत ही मज़ेदार Nuggets और बहुत ही इजी तरीके से आपके साथ शेयर करूँगी। बच्चों के, बड़ों के, सबके बहुत ही फेवरेट होते हैं और बहुत ही Tasty भी होते हैं। तो चलिए Recipe को आपके साथ शेयर करते हैं। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा, स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगी। और अगर Recipe अच्छी लगे तो चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ चार अदद Bread Slices और ये मैंने छोटे साइज़ की ब्रेड ली है। अगर आपके पास बड़ी ब्रेड है तो आप तीन स्लाइसेस यूज़ कीजिएगा। और इन चारों स्लाइसेस के हमने एजेस को कर लेना है कट अच्छे से इस तरह से, और उसके बाद इसके छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे और इनका हम रेडी करेंगे Bread Crumbs. तो इस तरह से मैंने इनको चार टुकड़ों में कट कर लिया है। अब एक चॉपर में डाल के हम इसके ब्रेड क्रम्ब रेडी करेंगे और इसको अच्छे से घुमा लेंगे चॉपर को ताकि ये फाइन से क्रम्स रेडी हो जाएं। चॉपर को अच्छे से घुमा लिया है और ये हमारे क्रम्स बनकर बिल्कुल रेडी हैं। अब इसी में मैं शामिल कर रही हूँ बोनलेस चिकन। मैंने लिया है हाफ़ के जी बोनलेस चिकन और ब्रेस्ट जो पीसेस होता है चिकन का उसका हमने ये बोनलेस लिया है चिकन, क्योंकि उसमें जो है Nuggets हमारे बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनकर रेडी होते हैं। तो आधा किलो चिकन था, उसकी हमने छोटी छोटी इस तरह से बोटियाँ बना ली हैं और इसको डाल दिया है चॉपर में। साथ में मैं इसमें शामिल कर रही हूँ Paprika powder हाफ़ टी स्पून और वाइट मिर्चों का पाउडर लिया है वन टीस्पून, आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। नमक डाला है वन टीस्पून। साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ Soya Suace one tbsp और अब मैं इसमें शामिल करूँगी लहसुन और अदरक का पेस्ट वन टेबल स्पून। बस इन तमाम चीज़ों को चिकन के साथ हमने अच्छे से इसमें चॉपर में घुमा लेना है ताकि इसका बहुत ही फाइन सा कीमा रेडी हो जाए। और उसके बाद उसके हम रेडी करेंगे Nuggets. तकरीबन एक से दो मिनट लगा है इसको अच्छे से घुमाने में और ये बहुत ही परफेक्टली जो है बनकर रेडी हो चुका है, बहुत ही सॉफ्ट। ये देखिए जिस तरह का हमें चाहिए था और स्टिकी नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट है। इसको निकालेंगे हम एक सरफेस पे। चॉपिंग बोर्ड को मैंने ऑयल से थोड़ा सा ग्रीस किया है ताकि जो चिकन का कीमा है वो इस पर चिपके ना, और इस तरह से हमारे जो Nuggets हैं बिल्कुल परफेक्टली रेडी होंगे। अब इस पे हमने रेडी किया हुआ कीमा जो है वो इस तरह से डाल दिया है और इसको हमने हाथों की मदद से अच्छे से इस तरह फैलाना है इक्वली साइज़ में। और ये देखिए चारों तरफ से मैंने इसको इक्वल कर लिया है एक ही शेप में। और इसके बाद अब इसके हम एजेस को कट करने के बाद इसके Nuggets को एक शेप में कट कर लेंगे। जिस तरह का भी आपको पसंद हो शेप, आप इसको किसी डिज़ाइनिंग में भी दे सकते हैं, आप सिंपल कट करके भी उसकी शेप रख सकते हैं।
चारों साइड से हमने एक्स्ट्रा एजेस इसके निकाल दिए हैं इस तरीके से और अब जिस साइज़ की भी शेप आपको पसंद हो उस तरह के शेप में आपने इसको कट करना है और मैं इसको ब्लॉक शेप में ही दे रही हूँ सिंपल, कोई ख़ास शेप इसकी मैंने नहीं रखी है। आप अपने बच्चों की पसंद की शेप इसको दे सकते हैं। और इसको हमने इस तरह से कट कर लेना है छोटे-छोटे पीसेस में और कम से कम इसको एक घंटा आप फ्रीज़र में रख देंगे तो उसके बाद इसकी कोटिंग करेंगे तो ये बेस्ट रहेगा। उससे क्या होता है कि कीमा जो है थोड़ा नरम है तो इसको कोटिंग करते वक्त इसकी शेप डिस्टर्ब हो सकती है। तो आप ये देखिए इसको अब बनाने के बाद फ्रीज़र में रख दीजिए तकरीबन एक से दो घंटा। Nuggets को हमने रख दिया है फ्रीज़र में सेट होने के लिए। इतने चलते हैं हम इसकी कोटिंग की तरफ, इस रेडी करने की तरफ। तो एक बाउल में मैंने लिया है एक अदद अंडा, उसमें मैंने शामिल किया है एक चुटकी के बराबर नमक और एक चुटकी मैं इसमें डालूंगी काले मिर्च। साथ में टू टेबल स्पून डाला है दूध और रूम टेम्परेचर पे लिया है दूध, ठंडा या गर्म यूज़ नहीं कीजिएगा। बस इन चारों चीज़ों को अच्छे से हमने बीट कर लेना है। ये बीट हो चुका है और ये बिल्कुल रेडी है। एक तरफ हमने Bread Crumbs रेडी करके रखे हुए हैं और ये मेरे पास मार्केट वाले Bread Crumbs हैं, आप चाहें तो फ्रेश ब्रेड के भी रेडी करके यूज़ कर सकते हैं। तो रेडी किए हुए Nuggets को सबसे पहले कोट किया है हमने अंडे में और उसके बाद इसको सेकंड अच्छी तरह इसको हमने दोनों साइड से कोट कर लेना है क्रम्स में और इसी तरह तमाम Nuggets को हमने बनाकर रख लेना है। आप चाहें तो इनको स्टोर भी कर सकते हैं। और ये देखिए हमारे Nuggets बिल्कुल इस तरह से परफेक्टली रेडी हो जाएंगे तमाम। हमने इनको बनाते जाना है, इनको रखते जाना है और जब आपका दिल करे आप इसे फ्रीज़ कीजिए, निकालिए, बच्चों को बना कर दीजिए, लंच बॉक्स में या टी टाइम में एंजॉय कीजिए। ये देखें तमाम Nuggets जो हैं बनकर बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। मैंने लिया है एक एयर टाइट जार और उसमें मैंने बटर पेपर लगाया है नीचे इस तरीके से और रेडी किए हुए कुछ Nuggets जो हैं हम इसमें रख के और इसको फ्रीज़ करेंगे और कुछ को हम Fry करके आपको दिखाएंगे। ये देखिए बहुत ही आसान सी टिप है, इसको आप रखते जाएं और स्टोर कीजिए और जब दिल करें निकालें और एंजॉय करें इस मज़ेदार सी Recipe को। और ये देखिए Nuggets बिल्कुल रेडी हैं फ्रीज़ होने के लिए। अब चलते हैं Nuggets को Fry करने की तरफ। ऑयल को मैंने गरम करने के लिए रख दिया था और वन बाय वन इसमें तमाम Nuggets को हमने डालना है। बिल्कुल मीडियम टू लो हीट पे इसको हम Fry करेंगे, हाई हीट बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा। और जैसे जैसे ये Fry होते जाएंगे ये थोड़े से फूलते जाएंगे और बहुत ही मज़े के बनकर रेडी होंगे। तकरीबन दो से तीन मिनट लगेंगे मीडियम टू लो हीट पे Fry होने के लिए और इसको हमने Fry करना है। एक साइड से जैसे ही इस पे कलर आ जाएगा साइड को करना है टर्न।
ये देखिए एक साइड पे कलर आ चुका था, अब दूसरी साइड से हमने इसको कुक करना है तो साइड को टर्न करते जाएंगे और इसी तरह इसी हीट पे हमने इसको Fry कर लेना है और उसके बाद एंजॉय करना है इस मज़ेदार सी Recipe को केचप के साथ। बहुत ही मज़े के बनकर रेडी हुए हैं। अगर आपको Recipe अच्छी लगे तो ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। ये देखिए Nuggets बिल्कुल अच्छे से Fry हो चुके हैं, बिल्कुल परफेक्टली और बहुत ही मज़े के बनकर रेडी हुए हैं। इसी तरह हमने तमाम Nuggets को Fry करना है और एंजॉय करना है। दुआओं में रखिएगा याद, मिलते हैं नेक्स्ट Recipe में इंशाल्लाह जल्द ही। अल्लाह हाफिज़।